नमस्कार, जीके विद रिया में आपका स्वागत है और मैं हूं आपकी होस्ट और उसके साथ दोस्त, क्योंकि रहने वाली हूं इस वीडियो में मैं आपकी साथी, नाम है मेरा Riya Tripathi. तो चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो आज का हमारा जो टॉपिक है वो आपके लिए काफ़ी नॉलेजफुल तो है ही, लेकिन उसके साथ ये काफ़ी मज़ेदार है, क्योंकि आज का हमारा जो टॉपिक है वो ये है कि क्या दुनिया में ऐसा भी कोई जीव है जो कभी मरता ही नहीं है, जब वो बुढ़ा हो जाता है तो फिर से बच्चा बन जाता है, लेकिन होता कैसे ऐसे, और हाँ ऐसा जीव हो कैसे सकता है, तो आज हम इसी के बारे में जानेंगे। वैसे सब लोग हमें कहते हैं कि हर एक इंसान को मरना होता है, हम लोग मरने के बारे में सोचते हैं तो हमारा जो दिमाग रहता है वो घूमने लगता है। और हाँ, जब हम लोग सुनते हैं कि कोई इंसान मर गया है तो हमारे दिमाग में एक ही चीज़ चलती है जो है how it's the end, ये कैसे हो गया, वो तो मर गया। लेकिन क्या आपने कभी सोचा कि दुनिया में ऐसा भी कोई जीव होगा जिसके घर वालों को कभी ये सोचने की ज़रूरत ही ना पड़ती हो? और हाँ, इसके साथ आपको ये बात भी पता होगी कि जो हमारी दुनिया है उसमें क्या कहते हैं, लोग कहते हैं कि मृत्यु एक सत्य है, मृत्यु से कोई नहीं बच सकता। लेकिन ऐसा कोई जीव है जो इस सत्य को और उसके साथ मृत्यु को धोखा दे देता है, लेकिन ये ऐसा करता कैसे है, आज हम इसी के बारे में जानेंगे। तो चलिए अपना वीडियो शुरू करते हैं। तो ये जो जीव है ये एक मछलियों की प्रजाति का है, इसका नाम है जेलीफिश। लेकिन ये जो जेलीफिश है आखिर ये होती कितनी बड़ी है, ये खाली पाँच सेंटीमीटर की होती है, यानी कि आपका जो स्केल है उसमें से दस सेंटीमीटर माइनस कर दोगे तो तुम्हारे पास पाँच सेंटीमीटर का ही स्केल बचेगा, जितनी इसकी पूरी हाइट ही होती है, यानी कि ये काफ़ी छोटी होती है। ये नॉर्मली जापान जो है, ये जो मछली हमेशा जीवित रहती है, ये ज़्यादातर जापान में देखी जाती है। और हाँ, ये जो मछली होती है इसमें ऐसा होता कैसे है कि ये कभी नहीं मरती, तो इसे समझने के लिए हमें बस एक चीज़ समझनी है। महाभारत की कथा तो हम सब ने पढ़ी है या टीवी पे देखी है, तो हमने ये देखा था कि जो भीष्म थे उनको एक क्या कहते हैं वरदान मिला हुआ था कि तुम जब चाहोगे कि तुम्हें मरना है तभी तुम मर सकते हो। तो शायद ये जो टाइप की मछली है इसे भी यही वरदान मिला हुआ है। इस मछली का नाम अमरजीवी है। क्यों रखा गया ये नाम? क्योंकि ये हमेशा अमर रहती है। तो क्या होता है कि ये जो मछली है ये इसलिए नहीं मरती क्योंकि इसके जो सेल्स रहते हैं जब वो एंड पे, यानी कि जब वो इसके सेल्स यानी कि कोशिकाएं ख़त्म होने को आती हैं तो इस मछली को ये डिसाइड करना होता है कि ये मरना चाहती है या नहीं चाहती है। यानी कि ये तो कुछ इस तरीके से हो गया कि बोर्ड का पेपर देने हर एक बच्चा गया है और उसके बाद कुछ बच्चे ऐसे हैं जो अपना पेपर दे के चले जाते हैं और इकलौते आप हो जो दोबारा से पेपर दे सकते हो, बाकी सोच रहे हैं रिजल्ट अच्छा नहीं आएगा और आप दोबारा से पेपर दे के आ गए हो। यानी कि इन्होंने अपनी ज़िंदगी में जितनी गलतियां की हैं ये उसे दोबारा से सुधार सकती हैं। लेकिन ऐसा नहीं है कि ये कभी मरती नहीं है, इन्हें विदेशी लोग खा जाते हैं और उसके साथ कुछ जानवर भी खा जाते हैं। मतलब ये एकदम अच्छे से तो अमरजीवी नहीं है, लेकिन अगर ये किसी जानवर के पास ना आए तो ये जी सकती हैं। और उसके साथ हम लोग अब सोचते हैं कि आखिर किस वजह से ये जीवित रह पाती हैं। तो इनके जो सेल्स होते हैं उसकी वजह से इनके सेल्स दोबारा से जब नए बन जाते हैं तो एक बच्चे जैसी हो जाती हैं। मतलब इनका शरीर छोटा नहीं होता, लेकिन इनके शरीर जैसे आप फ़ोन रीसेट करते हो तो आपका फ़ोन एकदम ब्रांड न्यू लगता है, उसी तरीके से इनकी शरीर भी रीसेट हो जाती है। तो चलिए जानते हैं कि आखिर ऐसा कैसे होता है, क्या इनके पास दिमाग होता है? तो आपको मैं एक चीज़ बताऊंगी तो आप चौंक जाओगे कि इन मछलियों के पास दिमाग नहीं होता है, लेकिन हाँ, इनकी जो ऑक्टोपस टाइप की वो डंडियाँ रहती हैं ना नीचे, उन्हीं की वजह से ये जो मछलियाँ हैं ये दिमाग के जैसे उसे इस्तेमाल कर पाती हैं। इन मछलियों को कभी ये नहीं पता चलता कि ये जीवित हैं या नहीं है, यानी कि ज़िंदा रहकर भी ये ज़िंदा नहीं है। तो इसी के साथ ये वीडियो ख़त्म होता है। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना और हाँ, लोगों को ये वीडियो ज़रूर शेयर करना, क्योंकि ये बहुत अच्छा टॉपिक है कि आखिर ऐसा कैसे होता है कि कोई मछली जीवित रह लेती है बिना मरे।